नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं ग्रांड जोते सीक्रेट कुम्ब रासी 2022, 23, 24 और 25 आपके उपर अभी बरतमान में चल रही है सनिदेव की साधे साती और ये साधे साती हला की आपका पहला चरन है लेकिन 29 अप्रेल 2022 को आपके च्छाती पर साधे साती किया जाएगी क्योंकि सनिदेव आपके लग्ण में आएंगे तो यहां लग्ण में आने से बार्वे अस्थान से सनिदेव का प्रभाव क्या होगा देखिए कुम्ब वालों 29 अप्रेल 2022 को जब सनिदेव गोचर करेंगे रासी परिवर्तन करेंगे तब छाती पर जब साध साथी चलना सुरू हो जाएगा और करिब 2,5 साल तक एक रासी में सनिदेव रहते हैं और अगली रासी में इसके बाद ही प्रवेश करते हैं तो इसके पहले चुकि आपकी साड़े साथी 24 जनवरी 2020 सही शुरू हुई है और सनिदेव के मकर में रहने से इसमें आपके उपर साथे साथी का सुरुवाती चरन चल रहा है लेकिन 29 अप्रेल 2022 को सनिदेव के कुम्भ में यानि आपके लगन में आने से आपके छाती पर चलना सुरू हो जाएगा साथे साथी हलांकि 29 मार्च 2025 तक आपके लगन में रहेंगे सनिदेव और सनी के कुम्भ में प्रवेश करने से दोवारा से मकर रासी में प्रवेश करेंगे तब फिर एक बार आपके पहले चलन के इतना ही फल देगा पर सनीदेव 5 जून 2022 को मकर में वक्री चाल चलेंगे और 17 जन्वरी 2023 तक रहेंगे फिर आपके लगन में वापस आ जाएंगे तो यानि 28-29 अप्रेल से लेकर आपकी जो चाती पर साड़े साती है दूसरा चरन वो शुरू हो जाएगा और सबसे बड़ी बात यह है कि साड़े साती का जो दूसरा चरन है वो आपके जीवन में क्या कुछ बड़ा फल लेकर आएगा चली जानते हैं विस्तार से लेकिन उसके पहले एक बात सुन आपको हम बताना चाहेंगे कि साल 2022 में सनी जब रासी परिवर्तन करेंगे तो सनी देव का पाया भी बदलेगा और जो तिस आसर में सनी देव के चार चरन यानि चार पाये होते हैं और इन चार पायों का परभा हुई आपके जीवन पर चलता है तो उसी निसार आप ये जान सकते हैं कि आपके लिए ये साल कैसा रहेगा देखिए परिवर्तन के समय सनी देव के रासी परिवर्तन के समय चंद्रमा यदि एक, छे, ग्यारवे भाव में हो तो सोने का पाया कहा जाता है और चंद्रमा अगर सनी से दो, पांच, नो भाव में हो तो चांदी का पाया होता है तो चांदी और तांबे का पाया सुमाना जाता है और स्वर्न और लोहे का पाया सुमाना जाता है तो चलिए जानते हैं कि 29 अप्रेल को सनी देव के रासी परिवर्तन करने से आप कुमबालों के पाये क्या होंगे देखे आप लोग बड़े लखी हैं क्योंकि चान्दी का पाया बनेगा और ये रज़त का पाया कुमबालों के जीवन में समाजिक जीवन में परतिष्ठा दिलवाएगा पारिवारी जीवन में सुखद अनुभव आपको होगा और माता पिता का सपोर्ट भी मिलेगा यनि आपके लिए सनिदेव का ये परिवर्तन छाती पर चलना खास कर जब रज़त पाया बनेगा तो यकिनन आपके लिए बहुत वक्त बढ़िया है पारिवारी जीवन में जो साड़े साथी का पहला चरन थोड़ी निरासा दे रहा था अब लगेगा जैसे थोड़े से सुख वापस आ रहे हैं थोड़े से सुकून वापस आ रहा है और माता पिता का सपोर्ट भी आपको मिलेगा नौकरी कारुबार में भी मन चाहे फल आपको मिल सकते हैं तो इस समें आप दिल लगा कर काम करें जो विद्यार्थी हैं उनको सीनियर का गुरुजनों का सपोर्ट प्राप्त होगा जो सिक्षा के छेतर में आपके जो भी परिसानिया है उसको दूर करेगा अब सनिदेव का पाया चांदी है इसलिए कुमबालों आपकी सभी मनोकामना पूर्ण होगी अगर आप चाहते हैं बिदेश जाना बिदेश में बसना या फिर जीवन साती के सहयोग से आपका करियर में ग्रो होना ये सभी चीज़ें आपके लिए पॉजिटिव फल दे रह लेकिन चलिए जानते हैं इसके बाद फिर क्या होगा तो कुमबालों अभी तक जो साड़े साती के पहले चरन में रिष्टों में उल्जने थी बैवाही जीवन में दूरियां थी जीवन में थोड़े स्ट्रगल बढ़ गये थे वो अब चांदी का पाया होते ही कम होगा व जो पहला भाह होता है लगन वो आपका भाह होता है आपके विक्तित्त का भाह होता है तो सनी देव इस जो 2022 की सुरुवात है आपके बारवे भाह में रहेंगे और फिर 29 अप्रेल को आप से लेकर 12 जुलाई के बीच आपके लगन में रहेंगे और एक बार फिर से वक्री हो कर आपके बारवेभा में गोचर करेंगे तो जो विद्यार थी हैं जो विदेश जाना चाहते हैं जो अपने उद्देश को पाने की प्रयास कर रहे हैं उनको सफलता चरूर मिलेगी अगर आप वैपसाई हैं तो इस समय विदेश से इस्थित कंपनी से सौधे हो सकते हैं तो इसमें अपने पद को सुरक्षित रखने के लिए आपको अपने काम पर फोकस करना होगा अब यह नहीं कि चांदी का पाया बना तो मस्त हो गया नहीं कर्म फलदाता कर्मों के ही फल देते हैं तो कर्म को बेहतर कीजिए अगर हम आपके संबंधों की बात करें तो देख स्वास कर माता पीता के स्वास्त की परिसानियों का आप नजन अंदाज ना करें उनके स्वास्त का खयाल बनाए रखें आपके घर परिवार में जो यह स्वास्त की समस्या है यह परिसान तो करेगी साथ ही आप अपने जीवन साथ ही और बच्चों की आँखों से जुड़ करें तो आपको भी अपने स्वास्त का खान पान का खयाल रखना है क्योंकि आपके स्वास्त थोड़े से पाइक कमजूर दीखते हैं इसलिए अपने स्वास्त का नियमित रूप से जांच करें और अचानक से स्वास्त में कोई बड़ी समस्या ना हो जाए इसका भी खयाल चलना उतने कश्ट दायक नहीं है जितना वो सोच कर भैभीत हो रहे थे क्योंकि चांदी का पाया आपके सारी खुसियों को आपको लोटा रहा है और आप बड़े खुस नसीब हैं क्या करें कि सब कुछ अच्छा हो जाए देखिए सनिवार के दिन आप गरीब बेक्तियों मे चमडे की वस्तूओं का दान कर सकते हैं जैसे आप जूता ही दान कर दें चपल दान कर दें काले रंग की वस्तू कंबल वेगरे दान कर सकते हैं तो इससे आपको फायदा होगा हलंकि ये साड़े साती आपको ज़्यादा नहीं परेसान करेगी लेकिन ओम संगसने चराय नम अगर कस्ट जादा हो स्वास्त के जैसे हमने काहा कि स्वास्त में परिशानी है बच्चों का जीवन साथी का माता पिता का कस्ट जादा हो तब आप उनके नाम से थोड़ा सा जैसे जो खाने पीने की बस्तू है वो गरीब बेक्तियों में सनिवार के दिन दान कर सकते हैं और लाइक कर सब्सक्राइब करें आपके कमेंट का भी इंतजार रहेगा हमने अपना नया वेपसाइट लॉंच किया है जिसमें आप रासी फल अंक जोतिस वास्तु सास्त पूजा पाठ से समंदित तमाम जानकारी प्राप्त कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन में आपको करें धनिवाद